नमस्कार, आइए आज बनाते हैं जोधपुर राजस्थान की मशहूर MAVA KACHORI. इसके लिए चाहिए एक कटोरी मैदा और दो चम्मच सूजी। मैदा और सूजी को छानकर चार चम्मच देसी घी मिला लीजिए। मैदा सूजी में घी मिलाकर देखिए, मोयन बिल्कुल ठीक है। ज़रूरत के अनुसार पानी मिलाएँ, पूड़ी जैसा आटा लगाएँ और 30 मिनट के लिए सेट होने रख दें। देखिए, चौथाई कटोरी पानी लगा है। जब तक आटा सेट होता है, हम चाशनी की तैयारी लगाते हैं। इसके लिए दो कटोरी चीनी ले लीजिए। कचौरी की भरावन के लिए सवा सौ ग्राम खोया ले लीजिए। ये खोया हमने घर पे बनाया है। खोया की रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। साथ में एक एक चम्मच बादाम, काजू, पिस्ता की कतरन ले लीजिए। पाँच छः इलायची कूट कर पाउडर कर लीजिए और दो पिंच केसर की ले लीजिए। पतीले में दो कटोरी चीनी डालकर दो कटोरी पानी डालें और उसको चलाते हुए चीनी मेल्ट होने दें। दूसरे बर्नर पे एक पैन में खोए को भी अच्छी तरह से भून लें। देखिए, मावा भुन चुका है। अब इसमें ड्राई फ्रूट्स की कतरन डालें, एक पिंच केसर की डालें और थोड़ी सी इलायची पाउडर डालें और इसको अच्छी तरह से मिला लें। साथ ही में दूसरी तरफ चाशनी बन रही है, उसमें भी केसर और इलायची पाउडर डाल करके अच्छे से मिलाएँ। हमारा खोया और ड्राई फ्रूट्स का मिश्रण ठंडा हो चुका है। अब इसमें दो चम्मच पिसी हुई चीनी मिला दें। चाशनी चेक करने के लिए दो उंगलियों के बीच में चाशनी लगाएँ। देखिए, हल्का तार है और चिपचिपी है, चाशनी तैयार है। हमारे डो को लगाए हुए भी आधा घंटा हो गया है। हाथ में थोड़ा सा घी लें और लगातार तीन चार मिनट के लिए इसी तरह मसलें। तैयार डो से बराबर साइज़ की लोइयां बना लें। एक लोई को हाथ में लेकर इस तरह फैलाएं और बीच में खोया ड्राई फ्रूट्स की भरावन को भरें। भरावन भरने के बाद इस तरह से मोड़ें और लोई सी बना लें। अब बेलन से कचौड़ी को बेल लें। बेली हुई कचौड़ी को गर्म घी में छोड़ें, लेकिन ध्यान रहे घी ज़्यादा गर्म ना हो। इसी तरह दूसरी कचौड़ियाँ बनाकर कढ़ाई में डालें, लेकिन गैस धीमी रखें। धीमी आंच पर सिकते हुए कचौड़ियों को 12 मिनट हो गए हैं। अब आंच को मीडियम कर दें। कचौरियाँ सिक चुकी हैं। कचौड़ियाँ सिकने में टोटल 14 से 15 मिनट लगे हैं। अब कचौड़ियों को छलनी में निकाल लें।
थोड़ा ठंडा होने पर कचौड़ी के बीच में छेद करें, उसमें चाशनी को डालें और साथ ही में बचे हुए ड्राई फ्रूट्स भी डालें। ऊपर से थोड़ा चाशनी और डालें। लीजिए, मावा कचौड़ी तैयार है। कचौड़ियों को आप 15 से 20 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। जब भी आप खाना चाहें, चाशनी हल्की गर्म करें, इसके ऊपर डालें और खाने का आनंद लें। लीजिए, हमारी मावा कचौरी तैयार है।